Welcome back to GOV news. चलिए देखते हैं आज दोपहर की 10 बड़ी खबरें। कच्चे तेल और डीजल पर सरकार ने बढ़ाया विंडफॉल गेन टैक्स, जेब पर बढ़ेगा बोझ। बता दें कि सरकार ने कच्चे तेल की कीमतों में उछाल के बाद घरेलू क्रूड ऑयल पर विंडफॉल गेन टैक्स को बढ़ाने का फैसला किया है। ये बढ़ोतरी 16 फरवरी से लागू हो जाएगी और कच्चे तेल के अलावा डीजल पर भी सरकार ने एक्सपोर्ट टैक्स में बढ़ोतरी की है। हालांकि पेट्रोल और एटीएफ पर लगने वाले स्पेशल एडिशनल एक्साइज ड्यूटी में कोई बदलाव नहीं हुआ है। बता दें कि सरकार ने क्रूड ऑयल पर स्पेशल एडिशनल एक्साइज ड्यूटी में मौजूदा लेवल 3200 रुपए प्रति टन से बढ़ाकर 3300 रुपए प्रति टन बढ़ाने का फैसला किया है। चंद्रयान के बाद अब एलन मस्क की कंपनी का कमाल, चंद्रमा पर उतारेगी अंतरिक्ष यान। भारत के चंद्रयान के इतिहास रचने के बाद अब एलन मस्क भी चांद पर अंतरिक्ष यान उतारने की तैयारी में हैं। दरअसल चंद्रयान 3 के चांद पर उतरने के बाद भारत दुनिया का पहला देश बन गया जिसने चांद के दक्षिणी ध्रुव के पास सॉफ्ट लैंडिंग की है। भारत की इस ऐतिहासिक सफलता के एलन मस्क भी मुरीद हो गए, जिसके चलते अब उनकी कंपनी भी चांद पर अंतरिक्ष यान उतारने वाली है। स्पेस एक्स ने एक प्राइवेट कंपनी का मून लैंडर चंद्रमा की कक्षा के लिए भेजा है। इस कंपनी का नाम इंटुएटिव मशीन्स है, जो कि ह्यूस्टन में है। ग्रीस में समलैंगिक विवाह को मिली मान्यता, बना पहला रूढ़िवादी ईसाई देश। दक्षिणी यूरोप में बसा हुआ एक देश है ग्रीस। सिकंदर महान की जन्मभूमि। यहाँ की संसद ने एक ऐतिहासिक फैसला लिया है जिसकी काफी चर्चाएं हैं। फैसला है सेम सेक्स मैरिज यानी समलैंगिक विवाह को लेकर। ग्रीस में अब सेम सेक्स मैरिज को कानूनी वैधता मिल गई है और ऐसा करने वाला वो पहला बहुसंख्यक रूढ़िवादी ईसाई देश बन गया है। और ऐसा कहा जाता है कि ग्रीस की अधिकतर जनसंख्या अंधविश्वासी है, पर संसद ने समलैंगिक विवाह को वैध बनाने वाला कानून पारित कर दिया है। बंगाल में हिंदुओं से बर्बरता, मंदिर तोड़े, मारपीट की और घर जलाए। बांग्लादेश से आए दिन हिंदुओं पर अत्याचार की खबरें सामने आती रहती हैं और इसी क्रम में एक बार फिर से कुछ ऐसी ही खबरें सामने आई हैं। यहाँ एक जगह पर कुछ बदमाशों ने सरस्वती पूजा मंडप पर हमला करके माता की मूर्ति को तोड़ दिया। वहीं दूसरे मामले में कुछ इस्लामवादियों ने हिंदू परिवारों को अपना घर और जमीन छोड़ने की धमकी दी है। एक अन्य मामले में भी सरस्वती पूजा मंडप तोड़ने के मामले में हिंदू और मुस्लिम छात्रों के बीच झड़प हुई है। और यही नहीं, एक इलाके में तो कुछ बदमाशों ने एक हिंदू के घर में आग लगा दी। अयोध्या के श्रीराम मंदिर को बम से उड़ाने की धमकी, पुलिस विभाग में मचा हड़कंप। अयोध्या के श्रीराम मंदिर में हर रोज लाखों की संख्या में भक्त दर्शन के लिए पहुंच रहे हैं। मंदिर की सुरक्षा व्यवस्था काफी कड़ी कर दी गई है। वीवीआईपी से लेकर आम जन तक मंदिर की लाइन में खड़े होकर रामलला के दर्शन कर रहे हैं। इसी बीच अयोध्या के श्रीराम मंदिर को बम से उड़ाने की धमकी मिली है। इसके साथ ही लखनऊ के बख्शी का तालाब यानी बीकेटी थाने को भी बम से उड़ाने की धमकी दी गई है। इसके बाद से पुलिस महकमे में और प्रशासन में होश उड़े हुए हैं।
सुप्रीम कोर्ट पहुंचा संदेश खाली का मामला, सीजेआई बोले सुनवाई करेंगे। बता दें कि पूरा बंगाल संदेश खाली के मुद्दे पर सुलग रहा है। कोलकाता से लेकर दिल्ली तक सियासत भी जमकर हो रही है। बीजेपी और टीएमसी दोनों तरफ से आरोप लग रहे हैं, वार पलटवार हो रहे हैं। टीएमसी के नेता शाहजहां शेख और उसके गुर्गों के खिलाफ महिलाओं पर जुल्म का आरोप है। पीड़ितों के बयान भी सामने आए हैं, जिसे बीजेपी की ओर से जोर शोर से उठाया जा रहा है। इस बीच अब संदेश खाली का मामला सुप्रीम कोर्ट तक भी पहुंच गया है और याचिका दाखिल करके बंगाल से बाहर सुनवाई की मांग की गई है। कांग्रेस के बैंक अकाउंट्स फ्रीज, 210 करोड़ की रिकवरी मांगी गई। अजय माकन का सरकार पर बड़ा आरोप। कांग्रेस के सीनियर नेता अजय माकन ने केंद्र सरकार पर बड़ा आरोप लगाया। अजय माकन ने दावा किया कि कांग्रेस पार्टी के अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया गया है। यूथ कांग्रेस के 4 अकाउंट्स को भी कल फ्रीज कर दिया गया है। उन्होंने इसे लोकतंत्र की तालाबंदी बताया। चुनाव की घोषणा से ठीक पहले ये कदम उठाया गया है। अजय माकन ने इसके साथ ही ये भी कहा कि हमारा पैसा क्राउड फंडिंग का है, यूथ कांग्रेस का पैसा मेंबरशिप का पैसा है। केंद्र सरकार पर आरोप लगाते हुए उन्होंने कहा कि क्या इस देश में एक पार्टी सिस्टम रहेगा। फार्मर्स प्रोटेस्ट को लेकर बड़ी खबर, मॉडिफाइड ट्रैक्टर हथियार, संसद घेराव, किसान आंदोलन को लेकर हरियाणा सरकार ने किया बड़ा खुलासा। संयुक्त किसान मोर्चा ने आज भारत बंद का आह्वान किया है और इसमें पंजाब के किसानों के साथ साथ देश की सभी किसान यूनियनें जुड़ी हुई हैं। ऐसे में सुरक्षा के मद्देनजर पंजाब, हरियाणा, दिल्ली और यूपी तक हाई अलर्ट जारी कर दिया गया है। इसके साथ ही केंद्र सरकार और किसान संगठनों के बीच देर रात तक एक बैठक हुई थी तीसरे दौर की, लेकिन वो भी फेल रही।